हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका साइंस विद संचित नाम के इस यूट्यूब चैनल पर। तो हम लोग रिवीजन सीरीज़ क्लास टेंथ की कर रहे थे, उसमें हमने पढ़ चुके हैं अभी तक हम न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन में हम दो तरह की न्यूट्रिशन पढ़ चुके हैं, ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, और हम रेस्पिरेशन की बात कर चुके हैं जिसमें हम aerobic respiration and anaerobic respiration पढ़ चुके हैं। उसके बाद हम बात कर चुके हैं transpiration in human, transportation in human beings में। आज हम बात करेंगे ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स में। तो देखते हैं कैसे ट्रांसपोर्टेशन प्लांट्स में, कैसे फूड मटेरियल, कैसे वाटर प्लांट्स के कोने कोने तक पहुंचता है। चलिए आइए वीडियो में चलते हैं, करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो देखिए <clears throat> यहाँ मैंने हेडिंग लिख रखी है ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। तो एक बार हम पहले डायग्राम से समझ लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या, ठीक है। तो चलिए एक बार डायग्राम देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें लिख रखी हैं। देखो एच टू ऐसे करके ऊपर ऊपर की ओर जाता है और यहाँ से इवेपोरेट होके एटी परसेंट जो वाटर का लॉस है वहाँ से हो जाता है। और उसके बाद देखिए प्लांट्स की लीव्स में जो फूड बनता है वो फ्लोएम के जरिए ट्रांसपोर्ट होता है। चलिए पहले समझते हैं, उसके बाद एक बार डायग्राम पर फिर से आएंगे, फिर आपको समझाते हैं। तो देखिए this coordinated process of carrying out proper distribution of material among the soil is called transportation. तो ये सारी चीज़ें पेड़ के उधर उधर भागों में सारे पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट होना, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, transportation. Transportation system in plant is simple and less elaborate as compare to animal because plants are less active and require less supply of materials. देखो यहाँ जो है एनिमल्स से जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस है वो सिंपल है, क्योंकि ये क्या रहते हैं, लेस एक्टिव रहते हैं, और हम लोग क्या रहते हैं, ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। तो हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस है वो क्या है, कॉम्प्लेक्स। तो देखिए plant prepare their food from carbon dioxide and water in their leaves. ठीक है, कैसे वहाँ खाना बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड से और वाटर से। कहाँ बनाते हैं, जो उनकी खाने की स्टोरेज की लोकेशन है वहाँ, वो कहाँ पे है, लीव्स में। तो देखिए conduction of some material to short distance occur through diffusion. अब डिफ्यूजन एक प्रोसेस होता है, जो बच्चे नाइन्थ में पढ़े होंगे उन्हें पता होगा डिफ्यूजन क्या होता है। बाकी अगर किसी को नहीं पता है तो मुझे कमेंट करके बताएं, मैं बता दूंगा क्या होता है। While for longer system distance in need of proper transportation system arises. तो अब ये सारी चीज़ें भेजने के लिए हमें एक प्रॉपर सिस्टम चाहिए भेजने के लिए, तो उस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। तो देखिए there are four pathways have developed in plant independently which comprises of xylem and phloem. अब देखिए सारा जो ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है वो कैसे होता है, जाइलम और फ्लोएम से। तो पहले हम जाइलम की बात कर लेते हैं, यहीं बात कर लेते हैं। तो जाइलम जो है आपका वाटर का अपटेक करता है, वाटर का अपटेक और साथ में मिनरल्स का भी अपटेक करता है। और उसके बाद बारी आती है फ्लोएम का। जो भी फूड प्लांट में प्रिपेयर होता है, जो भी फूड प्लांट में प्रिपेयर होता है, एक मिनट ऐसे लिख लेते हैं, प्रिपेयर्ड फूड को प्रिपेयर फूड को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है। ठीक है, देखिए both xylem and phloem carry substances from one part of the plant body to another. Xylem transport water and minerals obtained from the soil. देखिए ये मैंने भी आपको बात बता चुका हूँ मैं, xylem transport water and minerals obtained from the soil. तो वाटर और जो मिनरल सॉइल में होते हैं उनका अपटेक कौन करता है? जाइलम करता है। फ्लोएम, इसको हम बोलते हैं vascular tissue, transport product of photosynthesis from leaves to the other parts of the plant. देखिए अभी मैंने बताया था आपको जो फूड की लोकेशन है, यानी कि प्लांट में जो फूड बनता है वो लीव में बनता है, तो लीव्स से और पार्ट्स तक भी तो फूड जाएगा, तो उसका ट्रांसपोर्ट कौन करता है? Phloem. Another strategy used by the plant to move water upward in xylem over highest point of plant is transpiration. That is देखिए transpiration loss of water from stomata. देखिए अब हम बात करते हैं देखिए ट्रांसपिरेशन की। जैसा कि आपने यहाँ लाइन देखी ली है, loss of water from stomata, इसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांसपिरेशन। <clears throat> देखिए the loss of water from using tissue of aerial part of the plant in the form of vapour is called transpiration. देखिए इस डायग्राम को देखिए, इस डायग्राम से आपको क्लियर होगा। देखिए यहाँ से पानी जो पानी का अपटेक हुआ, सक्शन प्रेशर लगता है पानी को अपटेक करने में। प्लांट में कैपिलरिटीज होती हैं जिसके थ्रू पानी जो है ऊपर चढ़ता है। उसके बाद देखो यहाँ मैंने लीव्स बना रखी हैं, छोटा सा डायग्राम है, ज़्यादा अच्छा नहीं है। देखिए लीव्स के टिप पॉइंट से, यानी कि एरियल पॉइंट हम बोलते हैं, कोई भी कोना पॉइंट हो, टिप हो उसकी, एरियल पॉइंट, इसको बोलेंगे हम प्लांट का एरियल पॉइंट। अब यहाँ से क्या हो रहा है, इसका वाटर लॉस, मैंने यहाँ लिख रखा है वाटर लॉस बाय ट्रांसपिरेशन। तो यहाँ एक डेफिनेशन भी है, the loss of water from using tissue of aerial part of the plant. Aerial part मैंने ये बताया जो टिप पार्ट होती है, last point part of the plant in the form of vapour is called transpiration. अब देखिए ट्रांसपिरेशनल पुल क्या होता है और ascent of sore, ascent of sap. देखिए एसेंट ऑफ सेप को समझते हैं पहले, जो पानी का ऊपर की ओर चढ़ना, पानी का ऊपर की ओर चढ़ना, इसको हम क्या बोलते हैं? एसेंट ऑफ सेप। किसके द्वारा? ट्रांसपिरेशनल पुल, अभी मैंने बताया था सक्शन प्रेशर लगता है और पानी जो है ऊपर चढ़ता है। और ये ट्रांसपिरेशनल पुल लीफ जो है अप्लाई करती हैं क्या? प्रेशर, रूट पे अप्लाई करती हैं प्रेशर, और जिसके जरिए क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन, किसमें? प्लांट्स में। अब देखिए दो चार टाइप के ट्रांसपिरेशन है वो हम समझते हैं। स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन सबसे पहले, Stomatal transpiration, maximum transportation by stomata almost 90%। तो सबसे ज़्यादा मोस्टली जो ट्रांसपिरेशन होता है वो कौन करते हैं? स्टोमेटा। स्टोमेटा मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बता चुका हूँ मैं, स्टोमेटा क्या होता है। Tiny structure present on the leaves, देखिए यहाँ मैंने बना भी रखे हैं tiny structure present on the leaf. चलो एक बार आपकी तसल्ली के लिए फिर से लिख देते हैं, स्टोमेटा आर टिनी स्ट्रक्चर, फिर आप लोग कमेंट करते हो कि ये तो बताया ही नहीं, प्रेजेंट ऑन लीव्स। देखिए स्टोमेटा ट्रांसपिरेशन में भी हेल्प करते हैं और एक्सचेंज ऑफ गैसेस में भी हेल्प करते हैं। तो देखिए मैक्सिमम, देखो loss of water through leaves, देखो ये लीव्स का सरफेस है और यहाँ पे आपको पता है छोटे छोटे स्टोमेटास पाए जाते हैं, उससे क्या होता है, क्या होता है, वाटर का लॉस। अब देखिए दूसरे टाइप का ट्रांसपिरेशन, अब देखिए दूसरे टाइप का ट्रांसपिरेशन यहाँ लिखा हुआ है cuticular transpiration. The surface of the plant is covered by a thin layer of cuticle through which water vapour is lost denying transpiration, this is called cuticular transpiration. अब पहले समझते हैं क्यूटिकल क्या होती है। क्यूटिकल की बात मैंने अभी तक नहीं करी है, मैंने इसलिए बचा रखा था क्योंकि ये टॉपिक आएगा तो आपको समझाएंगे। तो देखिए ये होती है एक लीव्स, देखो ड्राइंग मेरी ख़राब है तो ज़्यादा अच्छी तो नहीं बन पाएगी, पर भावनाओं को समझ जाना। देखो ये होती है एक लीफ। अब आपने पेड़ों वगैरह को आपने देखा होगा तो उस पर एक वैक्स जैसी लेयर आ जाती है, वाइट कलर की वैक्स जैसी लेयर, ठीक है। कभी भी देखना आप लोग किसी भी ट्री पे एक वाइट कलर की वैक्स जैसी लेयर होती है, वैक्स लेयर। अब इसका काम क्या है, ये क्या करती है, ट्रांसपिरेशन को कम करती है, यानी कि वाटर के लॉस को क्या करती है, कम करती है। एक मोम जैसी लेयर लीफ के ऊपर लग जाती है जिससे वाटर का जो है लॉस कम हो जाता है, उसे हम बोलते हैं क्यूटिकल की लेयर। अब देखिए यहाँ पे क्यूटिकुलर ट्रांसपिरेशन है, the surface of the plant is covered by a thin layer. तो अभी मैंने बताई कौन सी लेयर, वैक्स की layer, thin layer, through which water vapour is lost denying transpiration. तो इससे क्या हो जाता है, अगर ये लेयर मान लो, अगर मेरा ये हाथ है, मैं कोई भी चीज़ है, मैंने जैसे मैंने एक गिलास ले लिया और इसके ऊपर पॉलीथीन लगा ली, तो क्या उसमें से पानी जो है इवेपोरेट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। ऐसी तो लीव्स क्या कर लेती हैं ट्रांसपिरेशन से बचने के लिए अपने ऊपर, ऊपर एक क्यूटिकुलर वैक्स की लेयर जनरेट कर लेती हैं, जिससे जो है ट्रांसपिरेशन उनका नहीं हो पाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं तीसरे टाइप की बात की, लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन। अब देखिए ये लास्ट तरह का ट्रांसपिरेशन, लास्ट टाइप है ट्रांसपिरेशन का। This is the loss of water vapour through the lenticels. अब लेंटिकल्स पार्ट देखिए, स्टेम से किसका वाटर का लॉस और नोड से वाटर का लॉस, ये सारी चीज़ें हम किस में रखते हैं, लेंटिसेल्स में, ठीक है।
तो देखिए अभी एक बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ मैंने अभी क्या पढ़ा है शॉर्ट से वे में। तो देखिए ट्रांसपोर्ट इन प्लांट मैंने भी पढ़ाया है, तो ट्रांसपोर्ट वाटर और मिनरल्स का जो ट्रांसपोर्ट करता है वो कौन करता है, जाइलम करता है। और फ्लोएम का जो, फ्लोएम का काम क्या है यहाँ पे, फूड का ट्रांसपोर्ट करना है, जो कहाँ प्रिपेयर होता है, लीव्स में। तो देखिए जो जाइलम का काम है वो यूनिडायरेक्शनल है, यानी रूट से वाटर को लेगा और प्लांट के टिप तक पहुंचा देगा। और जो फ्लोएम का काम है वो वाई डायरेक्शन में, क्योंकि देखो जो फूड का जो ज़रूरत होती है वो पूरे होल प्लांट में पाई जाती है, ऊपर भी नीचे भी। तो जो फ्लोएम का काम है वो कैसा है, वाई डायरेक्शन। अब हमने यहाँ पे पढ़ा था ट्रांसपिरेशन, जो क्या था, लॉस ऑफ वाटर, और रूट प्रेशर अप्लाई होता है जिससे कि ट्रांसपिरेशनल पुल होता है। उसके बाद देखो यहाँ लिख रखा है मैंने translocation, the process of transportation of food throughout the plant by the help of sieve tubes and companion cells. देखिए सीव ट्यूब्स और कंपेनियन सेल्स एक पाइप तरह का होता है जिससे हम फूड को ट्रांसफ़र करते हैं। ऐसे पाइप जैसे सब्सटेंसेस होते हैं, पाइप जैसे टिश्यूज होते हैं, ठीक है। बाकी अब, अब तक हम यहाँ तक बात कर चुके हैं आपकी ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन की। अब एक लास्ट टॉपिक बचता है आपके चैप्टर का, जो है एक्सक्रीशन। तो देखिए समझते हैं एक्सक्रीशन क्या होता है। The process of removal of harmful nitrogenous metabolic waste from the body is called nutrition. देखिए the process of removal of harmful nitrogenous, जैसे यूरिया वगैरह, नाइट्रोजन के waste, nitrogen compound, metabolic waste from the body is called excretion. Sorry यहाँ मैंने न्यूट्रिशन लिख दिया, एक्सक्रीशन। इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सक्रीशन। देखिए अब एक्सक्रीशन प्लांट में कैसे होता है और ह्यूमन बींग्स में कैसे होता है, सिंपल से प्रोसेस से समझते हैं। ओह ये तो आ ही नहीं रहा है। तो देखिए अभी तक हम पढ़ चुके हैं न्यूट्रिशन पढ़ चुके हैं, ट्रांसपोर्टेशन पढ़ चुके हैं, ट्रांसपिरेशन पढ़ चुके हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन, ये सब सारी चीज़ें हम खत्म कर चुके हैं। अब हम चैप्टर के लास्ट पार्ट में हैं, बिल्कुल ये वाली वीडियो में आपका पूरा जो चैप्टर है वो खत्म हो जाएगा। अब हम बात कर रहे हैं एक्सक्रीशन की। तो देखिए तो चलिए अगले और लास्ट प्रोसेस को समझते हैं जो कि है एक्सक्रीशन। तो चलिए समझते हैं एक्सक्रीशन को, लास्ट प्रोसेस है ये लाइफ प्रोसेस का। देखिए तो the process of removal of harmful nitrogenous waste, removal of harmful nitrogenous metabolic waste from the body is called excretion. अब देखो एक्सक्रीशन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में सिंपल तरीके से होता है, जैसे ही मैंने यहाँ लिख रखा है unicellular organism by simple diffusion from the body. जैसे कि मैंने आपको वीडियो जब मैंने स्टार्ट करा था तो, अ, न्यूट्रिशन इन अमीबा पढ़ाया था, तो न्यूट्रिशन इन अमीबा में मैंने एक्सक्रीशन बताया था कि बॉडी के सरफेस से जो अमीबा अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर कर देता है, तो बताया था मैंने वो, उस वाली वीडियो को जाके आप देख लें। और उसके बाद multi cellular organism, multi cellular organism का जो एक्सक्रीशन है वो by using specialised organ as in humans, उसे हम क्या बोलते हैं, kidney at as excretory organ. तो चलिए जानते हैं एक्सक्रीशन इन ह्यूमन बींग्स।
देखिए excretory system include a pair of kidney, a pair of ureter, a urinary bladder and a urethra. देखो डायग्राम आ रहा होगा स्क्रीन पे, देखिए उसको दोनों सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। तो देखिए नाइट्रोजनस वेस्ट में क्या क्या होता है, देखो urea, nitrogenous waste include urea, urea जो है एक्सक्रीशन वेस्ट में किसके होता है, यूरिया जो है ह्यूमंस में require less water than ammonia. उसके बाद देखो अमोनिया जो कौन एक्सक्रीट करते हैं, फिशेस करती हैं, require more water for excretion, ठीक है। देखिए फिश हमेशा पानी में भी रहती है तो उसको पानी की मात्रा भी ज़्यादा चाहिए एक्सक्रीशन के लिए। और देखो यूरिक एसिड एक्सक्रीशन कौन, यूरिक एसिड को कौन एक्सक्रीट करता है, वर्ड्स करती हैं, रिक्वायर्ड लीस्ट वाटर और in the form of paste. तो आपने देखा ना वीट जैसी जो है वर्ड्स करती हैं तो वो क्या एक्सक्रीट करती हैं, यूरिक एसिड। अब देखो each kidney has large number of structural and functional unit called nephrons. जो फिल्टर करने का काम करते हैं वो कौन करते हैं, नेफ्रॉन्स करते हैं, ठीक है। मिलियंस नंबर्स में होते हैं nephron. Nephron form the filtration unit having a cup shaped shaped structure called Bowman's capsule, ठीक है। तो वोमेन्स कैप्सूल्स में क्या होता है, फिल्ट्रेशन कौन करते हैं, नेफ्रॉन्स करते हैं, ठीक है। तो वोमेन्स कैप्सूल में क्या होते हैं, फिल्ट्रेशन होता है। In this filtration takes place, is takes place. अब देखिए इन वोमेन्स कैप्सूल, देखो वोमेन्स कैप्सूल का भी डायग्राम आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, इसको एक बार डायग्राम को देखो। Blood capsule, blood capillary cluster and blood is filtered here. Initial filtrate contain, सबसे पहले जो फिल्टर होके आता है उसमें क्या होता है, glucose, amino acids and salts, after then urea and nitrogenous waste, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखो large amount of water is reabsorbed and nitrogenous waste is produced in the form of urine. किसके फॉर्म में, in the form of urine. Urine produced in the kidney passes through the ureter and stored in urinary bladder. तो ये सारा वेस्ट कहाँ के इकट्ठा हो जाता है, यूरिनरी ब्लैडर में, टिल यूरिनेशन, जब तक आप उसको क्या नहीं करते, यूरिनेट नहीं करते तब तक वो वहाँ पर बना रहता है। And after then urination the waste is excrete out from your body. तो अब तक हमने पूरे लाइफ प्रोसेस चैप्टर को ख़त्म कर दिया है। मिलते हैं आपसे जल्दी एक न्यू वीडियो में। बाकी आपके केमिस्ट्री के लेक्चर जो हैं रनिंग में, आप उन्हें भी जाके देख सकते हैं। And if you really like the videos please share it to your friends. For notes join telegram channel, link below in the description box. Thank you.
Ule, your body dey make me she ule. Open up, make I.